हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को जरूर दबाएं पंचांग के विशे में भी आपको जानकारी देंगे रोज की तरह आज भी और बताना चाहते हैं कि ये पंचांग और देरिक राशी फल दोनों दिनांग 25 अक्टूबर सन 2022 दिन मंगलवार समवत 2089 का है हिंदी का महीना कार्तिक का महीना चल रहा है और पक्ष चल रहा है साथियों क्रिशन पक्ष तिद होगी आज अमावस्या नक्षत रहेगा चित्रा योग होगा विशकुम्ब और करन होगा नाग और राशी रहेगी आ तुला और चंद्रमा पूरे दिन तुला राशी में करेंगे संचार राहुकाल की समय अवधी आज के दिन इस प्रकार से है शाम 3 बचकर 2 मिनट से लेकर शाम 4 बचकर 28 मिनट तक और अभीजीत मूर्थ की शुब समय अवधी रहेगी इस प्रकार प्रात्य 11 बचकर 47 मिनट स और इसके अतरिक्त आज विश्व कर्मा डे है पंजाब में मनाया जाएगा ये पंजाब में मनाया जाता है आज के दिन विश्व कर्मा डे और आज ही के दिन खंड गरास सूरे गरण है और ये भारत के बहुत हिस्सों में दिखाई देगा तकरीबन अगर हम कहें के नौर् पर हमारा अलग से वीडियो आ चुका है काफी समय पहले आप उसके द्वारा जानकारी एकत्रित कर सकते हैं कि किस-किस प्रकार की साफधानिया बरतनी चाहिए क्या करना चाहिए उस समय क्या नहीं करना चाहिए ये सारी बातें आपको हमारे वीडियो के द्वारा मालूम पढ सकती हैं आगे बात करेंगे आपके दैनिक राशी फन को ले करके जो की पूरूरूप से ग्रह गोचर की जो वरतमान इस्थिती चल लए उस पर आधारित है आरम करेंगे मेश राशी यानि के एरीज साइन से तो देखिए प्रेमी का मूड आज आगर आपका प्रेमी है या प् सेट रह सकता है इस बात की बहुत अच्छी और काफी संभावना है स्वास के प्रति अगर आप सचेत रहते हैं तो फिर इसका प्रभाव आपके फिटनेस पर बहुत ही स्पश्टूरूप से नजर आएगा सबक पर रोट पर वाहन चलाते समय आपको बहुत सावधानी परत नहीं है अन्यथा आपके लिए ये थोड़ा सा समस्या बन सकती है कोई चोट वगरा लग सकती है एक्सीरेंट हो सकता है उपाये आप करें पीने के पानी का घड़ा भरकर गरीबों के लिए रखवा दें पारिवारिक जीवन में बहुत ज्यादा खुशा लियाएगी मेदारी ले लेना आपको सर तक कारियों में डुबो सकता है विदेश यात्रा पर जाने वाले लोगों को किसी प्रकार की दिक्कत का सामना आज के दिन करना पड़ सकता है जाने से पहले अपने जो पेपर्स हैं डॉक्यूमेंट्स हैं उनको कम्प्लीट ली चेक कर ले और अपने साथ ले करके रहें रखें उनको अपने साथ रखिए साथ ले करके जाएं आप मैसे कुछ लोगों को विद्धिय मोर्चों पर भी थोड़ी बहुत समस्या का सामना करना पर सकता है आज शुबंक आपके लिए है आज दो और शुबंक आपके लिए है लेवेंडर औ और उपाए अगर आप करना चाहते हैं तो उपाए भी आपके लिए बनता है सरसों के तेल में अपना चेहरा देखकर उस तेल के गुल-गुले बनाकर उस तेल के जिसमें आप अपना चेहरा देख रहें और उसके गुल-गुले बनाकर पक्षियों में डालें आर्थिक इस सि आपदान रहने की कुछ जरूवत हैं आपको लापरवा ना हो खर्च को लेकर करके अन्यता बजट आपका बिगण सकता है और परियटन से जुड़े कार्य करने वालों के व्यापार में तेजी आने की अच्छी खासी संभावना बनती है स्वास्त को लेकर सचेत रहना आपके लिए हिद कर होगा उपाय आप करें दूद में थोड़ी एक चुक्टी हल्दी मिला करके पीने से एवं नहने के जल में भी एक चुक्टी हल्दी डालने से और उसके बाद इसनान करने पर पारिवारिक जीवन में खुशाली आएगी शुबंक आपके लिए है आज आठ और शुबरंग आपके लिए है आज सफेद करकराशी यानि के कैंसर साइन किसी साक्षात कार या परिक्षा में शामिल होने वाले चात्रों को कठिन प्रतियोगी सिती का सामना करना पड़ सकता है और किसी फायदे मन साज़ेदारी में अ आज नौकरी या व्यापार में उन्नती देखने के लिए गुलावी काच की बोतल में पानी भरकर सूर्य की किरणों में उसको रख दीजे और फिर उसी पानी को नहने वाली पानी में मिला करके इसनान किजे यह उपाया आपके रोजगार व्यापार में आपको तरक्की दि रखते हैं जिससे आपको कम समय में थोड़ा अधिक मुनाफ़ा हो तो आपको थोड़ा ये कारेस सावधानी पूरवक करना होगा जीवन साथी के साथ रिष्टे में दूरियां बढ़ सकती हैं और उपाये आपके लिए बनता है नारंगी रंग की काच की बोतल में रखा प होगा काफी वेस्ट हो जाएंगे आप ये आपके लिए काफी आराम दायक और तरोताजा करने वाला साबित हो सकता है यूं तो प्रेम के मोर्चे पर साथी के लिए आप अपने दायत्तु के प्रती संवेदंशील हो सकते हैं उपाये आप कीजिए पीला रुमाल जेम में र इबरासाइन वित्तिय मोर्चे पर इस्थिती प्रती कूल रहने के बावजूत भी आप अपने बजट का उचित प्रत्बंद करने में सक्षम रहेंगे यानि कि प्रिस्थितियां प्रती कूल रहेंगी फिनेंशली आपके अगेंस्ट रहेंगे हालात बावजूत इसके आप अपना जो बजट है उसको अच्छी तरीके से मैनेज कर पाएंगे पेशेवर मोर्चे यदि आप प्रियास करते हैं तो सीनियर आपके लिए आपके हलफुल बन सकते हैं आपको हलफ करने के लिए आ गया सकते हैं सामाजिक मोर्चे पर आपका रुत्वा बढ़ने की अच्छी संभावना देखती है, स्वास्त के पिर्ती जागरूख होना आपके लिए काफी अच्छा रहेगा, उपाय आप कीजिए आर्थे की सिती को बहतर करने के लिए बढ़ या पीपल के पेड़ में उसकी जड़ में दूद चढ़ाएं आप कच्छा और वहां की मिट्टी से फिर अपने माते पर टीका करें, इससे आपके आर्थे की सिती में सुधार होगा, शुबंक आपके लिए आज एक शुबरंग आपके लिए सुनहरा, विरिश्चिक राशी यानि स्कॉर्पियो साइन, तो साथियों किसी करीबी के और से आपके लिए या आपके परिवार के किसी अन्य सदस्य के लिए शादी का प्रिस्ताब मिलने की संभावना दिखती है, किसी खेल में हिस्सा लेकर आप पूर रूप से तंदुर्स महसूस कर सकते हैं, SOM को, और जहतक एजुकेशन का सवाल है, उस पीच में रुके हुए थे, किसी कारण से प्रभावित हो रहे थे, वह भी अब सही आपको प्राप्त होंगे, और आप अच्छे रिजर्ट्स प्राप्त करने में सफल रहेंगे, उपाय आप करें, पीले सुरज मुखी के पौदे घर में लगाने पर, आपको रोजगार या प्रियसातियों आप धनुराशी के जातकों को, कि जो लोग आप धनुराशी के जातक, अपना जो पेशा है आपका, जो भी ऑक्यूपेशन है, जिस प्रोफेशन से भी आप जुले हुए, अगर आप उसमें अपना कोई लाइन चेंज करने के मूड में है, या जॉब कोई विशेश तरक्की की संभावना नजर आ रही है, आर्कीटेक्ट, लॉयर और एकाउंट का काम करने वालों के लिए आज का दिन काफी बिजी रहने वाला है, आपका दिन, आप काफी बिजी रहने वाले हैं, अच्छे स्वास के कारण उतसाहित महसूस जरू करेंगे अ रखने आपको, उपाये आप कर सकते हैं, चांदी का सिक्का डाल करके, गंगा जल घर में रखने पर आर्षिक उन्नती निश्यत रूप से होगी, शुब अंका आपके लिए चार, शुब रंगा आपके लिए आज नीला, मकर राशी यानी के कैप्रिकॉन साइन, प्रियसात जिसको भी आप अपने मनी मन प्यार करते हैं, उससे मिलने का मौका मिलने की अच्छी संभावना बन रही है, और सलक यात्रा के समय परेशानी आने के कुछ संकेत मिल रहे हैं, ग्रहों की ओर से, लापरवाई से नुकसान उठाना पड़ सकता है आपको, तो इसलिए विशे इस रूप से साथ धानी बरतिये, उपाए आप करें साधू संतों को प्रसन करना, एवं उनका मान सम्मान रखना, आपके प्रेम संबंदों को और आपके स्वास्तों को मजबूत करेगा, शुब रंक आपके लिए है साथ, और शुब रंक आपके लिए है लेविंडर, कुम लिए शांदार जगे का चुनाव करने के कारण, आपके साथ जाने वाले आप से बहुत अधिक प्रसन होंगे, और आज का दिन प्रेमी को प्रभावित करने के लिए काफी अच्छा साबित होने वाला है, कोई सर्प्राइज पार्टी भी आज के दिन अगर आप पिलान करे के लिए बास, बैत, सरकंडा की टोकरी या ट्रे का प्रियोग करने पर पारेवारिक जीवन से जुड़ी हुई बाधाएं दूर होंगी, अंत में मीन राशी यानि के पाइसिस साइन, तो प्रियसातियों लंबी आत्रा के समय कोई परिशानी आपको उढ़ानी पड़ सकती ह आज के दिन, पेशे बर मोर्चे पर किसी प्रिती कूल इस सिती से निवटने में सक्षम रहेंगे आप, और पदोननती की उम्मीद लगाए जो लोग बैठे हैं, इससे संबंदित कोई संकेत मिल जाने से काफी आप आननदित रहेंगे, काफी चीरफुल मूड में रहेंगे प्रेमी के साथ कोई अनबन हो सकती है, इससे इंकार नहीं किया जा सकता, और स्वास्त को लेकर ज़्यादा सतरक रहने की भी आवश्यक्ता बन रही है उपाये आप करें, स्कूल, होस्टल या नाथ हाश्रम में आर्थिक मदद या पुस्तकें या उपियोगी सामान दान करने पर नोकरी या व्यापार में तरक्की हासिल करेंगे आप तो ये था आप मेश्ट से लेकर मीन राशी तक के जो बारे राशियों के जातक हैं, उनका दैनिक राशी फ़ल्द, दिनांग 25 अक्टू वर्सन 2022 दिन मंगलवार्द, समवत 2089 का, और अब समय आ गया है प्रिये साथियों, कि ये बताने के बाद आप सभी को, कि आज का दिन आपका किस प्रकार का बीतने वाला है, कैसा व्यतीत होगा, अब समय आ गया है कि यहां पर हम अपनी वानी को विराम दें, पूर्ण रूप से, और अपने आप सभी प्रिये स्चोताकणों से भी इजाज़त लें, तो इसी के साथ आप सभी का सेहर दें, बहुत बहुत धन् जे मतादी